नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। पेश है आज 13 अप्रैल दोपहर तीन बजे राजस्थान की खास खबरें। एसआई भर्ती परीक्षा 2021 में नकल कर पास करने वाले 11 ट्रेनी सब इंस्पेक्टर और एक कांस्टेबल को जयपुर एसओजी कोर्ट ने जमानत दे दी। कोर्ट ने सुनवाई के दौरान पहले आरोपियों को जेल भेजने का ऑर्डर दिया था। सुनवाई के दौरान ट्रेनी एसआई ने आरोप लगाया था कि एसओजी अफसरों ने उनकी पुरानी नोटबुक लाकर जबरन पैसों के लेन देन के बारे में लिखवाया है। साथ ही एसओजी ने मामले में एक हैंडलर संजय कुमार निवासी चूरू को भी गिरफ्तार कर कोर्ट में पेश कर रिमांड पर लिया है। आरोपी संजय कुमार पेपर लीक के मास्टरमाइंड यूनिक बाम्बू का हैंडलर है। संजय पेपर लीक के दौरान अपनी गाड़ी से अभ्यर्थियों को पेपर पहुंचाना और उसके बाद केंद्र पर पहुंचाने का काम करता था। एसओजी सूत्रों की माने तो पकड़े गए आरोपी संजय कुमार से पूछताछ में कई हैंडलर और पेपर लीक में वर्किंग को लेकर खुलासे होने की संभावना है। माना जा रहा है कि पेपर लीक प्रकरण में जल्दी अन्य गिरफ्तारियां हो सकती हैं। झुंझुनू जिले में रिटायर्ड पोस्ट मास्टर का मर्डर कर उसकी बहू ने करवाया था। पुलिस ने ब्लाइंड मर्डर का खुलासा कर आरोपी बहू, उसके प्रेमी और प्रेमी के दोस्त को गिरफ्तार किया है। मामला पचेरी कला थाना क्षेत्र का है। एक अप्रैल को सेवानिवृत्त कर्मचारी सत्तर वर्षीय बुजुर्ग का शव उनके घर में मिला था। एसपी राजश्री वर्मा ने बताया कि मामले की जांच की तो शक बेटे की बहू की तरफ गया। बहू के ससुर के साथ 25 साल से अवैध संबंध थे। बहू का कुछ समय पहले हरियाणा के नारनौल निवासी मानसिंह उर्फ फौजी से प्रेम प्रसंग हो गया। इनके अफेयर की भनक ससुर को लग गई। उसने बहू को खर्चा देना बंद कर दिया। इसके बाद बहू ने ससुर को रास्ते से हटाने की साजिश रची। मानसिंह बिहार में तीसरे आरोपी जितेंद्र उर्फ विजेंद्र सिंह निवासी चरचाही बिहार से मिला। जितेंद्र ने मानसिंह को दो युवक अमित कुमार व छोटू उपलब्ध करवाए। 31 मार्च को दोनों ने बुजुर्ग का मर्डर कर दिया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लोकसभा चुनाव को लेकर राजस्थान के दौसा में पहला रोड शो किया। लोगों ने पीएम पर फूल बरसाए तो मोदी ने हाथ जोड़कर अभिवादन किया। मोदी के साथ ओपन जीप में सवार राजस्थान सरकार में कैबिनेट मंत्री किरोड़ीलाल मीणा ने फ्लाइंग किस दिया। रोड शो के दौरान पीएम ने भीड़ में मौजूद भाजपा जिला अध्यक्ष प्रभुदयाल शर्मा को बुलाया और जीप के साथ खड़ा किया। इससे पहले मोदी ने दौसा लोकसभा क्षेत्र के भाजपा प्रत्याशी कन्हैयालाल मीणा के समर्थन में दौसा शहर में रोड शो शुरू किया था। रोड शो गांधी तिराहे से शुरू हुआ और गुप्तेश्वर सर्किल पर खत्म हुआ। मोदी ने 50 मिनट तक करीब सवा किलोमीटर तक लोगों का अभिवादन स्वीकारा। इससे पहले पीएम ने बाड़मेर में सभा को संबोधित किया था।
जोधपुर जिले में गुरु और शिष्य की परंपरा को अब शिक्षक ही तार तार कर रहे हैं। ताजा मामला एक सरकारी स्कूल का है, जहां शिक्षक ने स्कूल में पढ़ने वाली छात्रा को ही अश्लील वीडियो कॉल कर दिए। घबराई छात्रा ने हिम्मत करके स्कूल प्रिंसिपल को शिक्षक की करतूत बताई। इस पर प्रिंसिपल ने उच्च अधिकारियों को जानकारी दी। इसके आधार पर तीन सदस्यीय कमेटी का गठन किया गया है। फिलहाल मामले को लेकर छात्रा की तरफ से कोई एफआईआर दर्ज नहीं करवाई गई है। प्राप्त जानकारी के अनुसार जोधपुर के मंडौर क्षेत्र स्थित एक स्कूल के शिक्षक ने कक्षा आठ में पढ़ रही एक छात्रा को स्कूल की छुट्टी के बाद वीडियो कॉल किया। आरोप है कि इस दौरान शिक्षक ने उसके सामने अश्लील हरकतें भी की। कार्यवाहक सिटी सीबीयू मूल सिंह चौहान ने बताया कि जांच कमेटी की रिपोर्ट के आधार पर आगे की कार्रवाई की जाएगी। भरतपुर जिले में शादी के अभी सवा महीने ही हुआ था कि सड़क हादसे में सास बहू की दर्दनाक मौत हो गई। नई नवेली बहू को लेकर सास ससुर अपनी बेटी के घर गए थे। बाइक सवार तीनों को लौटते वक्त एक ट्रेलर ने टक्कर मार दी। सास बहू ने मौके पर ही दम तोड़ दिया। मामला सेवर थाना इलाके का है। थाना इंचार्ज अनिल जसोरिया ने बताया कि महुआ सिनपिनी चौराहे पर ट्रेलर ने बाइक को टक्कर मार दी। हादसे के बाद ड्राइवर फरार हो गया। सड़क हादसे में बिसदा गांव निवासी महिला 50 वर्षीय तारा सिंह और 20 वर्षीय शिवानी की मौत हो गई। दोनों महिलाएं चौपन वर्षीय नवाब सिंह के साथ बाइक पर थी। हादसे में नवाब सिंह गंभीर घायल हैं, जिसे आरबीएम हॉस्पिटल में भर्ती करवाया गया है। 4 मार्च को नवाब के बेटे विशाल की शादी शिवानी से हुई थी। राजस्थान में बजरी के ब्लॉक की पिछले महीने हुई नीलामी के बाद अब सरकार को बड़ा झटका लगा है। इन ब्लॉक को जिन कंपनियों ने नीलामी में खरीदा था, उनसे अब आधे ब्लॉक भी कंपनियां लेने को तैयार नहीं हैं। यही कारण है कि नीलामी के बाद 15 दिन में कंपनियों को ऑक्शन राशि का 40% पैसा 15 दिन में खान विभाग में जमा करवाना था, लेकिन वह जमा नहीं हुआ। अब विभाग असमंजस में है कि इन कंपनियों को पैसा जमा करवाने के लिए अतिरिक्त समय दिया जाए या सेकंड लोअर बोली दाता को ब्लॉक आवंटित करने के लिए कॉल अथवा नए सिरे से नीलामी की जाए। दरअसल मार्च में खान विभाग ने भीलवाड़ा और सिरोही जिले में सात सात ब्लॉक के लिए ऑनलाइन नीलामी की थी। भीलवाड़ा के सात ब्लॉक की कुल नीलामी राशि चार सौ सतानवे पॉइंट छह एक करोड़ रुपए रही, जबकि सिरोही के सातों ब्लॉक की नीलामी एक सौ बीस पॉइंट जीरो सात करोड़ रुपए के करीब रही। सीकर जिले में व्यापारी से डेढ़ करोड़ रुपए की फिरौती मांगने वाले दो मुख्य आरोपियों को रानोली थाना पुलिस ने गिरफ्तार किया है। आरोपियों ने व्यापारी को फिरौती नहीं देने पर जान से मारने की धमकी दी थी। मामले में अब तक कुल पांच आरोपी गिरफ्तार हो चुके हैं। पुलिस ने बताया कि 2 अप्रैल को 38 वर्षीय सुबोध जैन ने दी रिपोर्ट में बताया कि उनके पास एक कॉल आया, सामने वाले ने डेढ़ करोड़ रुपए की फिरौती मांगी। पुलिस ने लोकेशन ट्रेस कर इससे पहले तीन आरोपियों 22 वर्षीय दीपक जाखड़, 24 वर्षीय महेश, 24 वर्षीय महेंद्र को गिरफ्तार किया है। वहीं अब दो मुख्य आरोपी 21 वर्षीय इंद्राज गुर्जर व 30 वर्षीय मुकेश कुमार को पुलिस ने पकड़ा है। पकड़े गए पांचों आरोपी सीकर जिले के रहने वाले हैं। इन्हें सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर ऑनलाइन प्रोडक्ट्स बेचने के नाम से लॉस हो गया था, जिस कारण इन्होंने यह साजिश रची। नागौर में एक बेकाबू ट्रक पलटने से एक बच्चा समेत दो लोगों की मौत हो गई। हादसा हनुमानगढ़ किशनगढ़ मेगा हाईवे पर लाडनू कस्बे के दुजार गांव में हुआ है। हादसे के बाद राहगीरों से मिली सूचना पर डीएसपी विक्की नागपाल और थानाधिकारी महिराम बिश्नोई मौके पर पहुंचे। थानाधिकारी महिराम बिश्नोई ने बताया कि दोनों शवों को मोर्चरी में रखवाया गया है। फिलहाल किसी की भी अभी पहचान नहीं हो पाई है। थानाधिकारी ने बताया, राहगीरों के मुताबिक ट्रक लाडनू से डीडवाना की ओर से जा रहा था। अचानक ट्रक बेकाबू हो गया और पलट गया। ट्रक पलटते समय एक व्यक्ति और एक बच्चा उसके चपेट में आ गए। इससे उनकी मौके पर ही मौत हो गई। भरतपुर के नवगठित डीग जिले की कामा थाना की पुलिस ने एक फर्जी पुलिसकर्मी और सेक्सटॉर्शन के एक शातिर ठग निजाम निवासी टायरा थाना कामा को गिरफ्तार किया है, जिसके कब्जे से एक मोबाइल जब्त किया गया, जिसमें ठगी करने के सभी सबूत मौजूद हैं। ठग ने पूछताछ में बताया कि वह सेक्सटॉर्शन कर लोगों को फंसाता है। डीएसटी टीम के एएसआई बलदेव सिंह ने बताया कि डीएसटी टीम ने गश्त के दौरान आरोपी को गिरफ्तार किया था, जिसके कब्जे से फोन जब्त किया गया। फोन को चेक किया तो उसमें बैंक पासबुक की फोटो, प्लॉट के नक्शे के फोटो, बैंक में पैसे जमा रसीद की फोटो, दो WhatsApp एप्लीकेशन फर्जी नाम से बनाई हुई थी। अनजान लोगों को हेलो हाई के मैसेज भेजे हुए थे। फोन में बारकोड, ट्रांजैक्शन के स्क्रीनशॉट्स, पुलिस अधिकारियों के फोटो, पॉर्न वीडियो, लड़कियों के संदिग्ध फोटो मिले। बाड़मेर के नवगठित जिले बालोतरा में कपड़ा फैक्ट्री में बॉयलर फटने से दो लोगों की मौत और तीन गंभीर झुलस गए। घटना औद्योगिक क्षेत्र थर्ड फेज में महालक्ष्मी प्रोसेस हाउस की है। थानाधिकारी ओम प्रकाश गोदारा ने बताया, दोपहर दो बजे कपड़ा फैक्ट्री में मजदूर बॉयलर में प्रोसेस कर रहे थे। इस दौरान बॉयलर का तापमान बढ़ने पर वह अचानक फट गया। हादसे में इक्कीस वर्षीय जवाहरलाल निवासी बालोतरा, बावन वर्षीय मेघाराम प्रजापत निवासी गोल स्टेशन बालोतरा की मौत हो गई। वहीं बीस वर्षीय देवेंद्र, अट्ठाईस वर्षीय खेताराम और तेईस वर्षीय सवाई का इलाज चल रहा है। घटना की जानकारी मिलने पर बालोतरा एसडीएम राजेश कुमार भी घटनास्थल पर पहुंचे। फिलहाल मामले की जांच की जा रही है। टोंक जिले के घाट थाना क्षेत्र में जयपुर कोटा नेशनल हाईवे पर सौराली मोड़ के पास एक कार बेकाबू होकर डिवाइडर से टकरा गई। इससे कार में सवार कोटा निवासी और सवाई माधोपुर में पोस्टेड असिस्टेंट खनिज अभियंता और ड्राइवर घायल हो गए। घाट थाना क्षेत्र की सौराली पुलिस चौकी के कांस्टेबल बजरंग लाल ने बताया कि विवेकानंद कॉलोनी निवासी छप्पन वर्षीय असिस्टेंट खनिज अभियंता राजेंद्र भट्ट इन दिनों सवाई माधोपुर में पदस्थापित हैं। वे कोटा से कार में सवार होकर जयपुर हाईकोर्ट में विभागीय कार्य से जा रहे थे। इस दौरान खार थाना क्षेत्र में सौराली मोड़ के पास कार के आगे चल रहे ट्रेलर ने अचानक तेज ब्रेक लगा दिए। इससे कार के ड्राइवर शिवपुरा रावतभाटा रोड कोटा निवासी अनिल यादव ने भी तेज ब्रेक लगाए। इससे कार बेकाबू होकर डिवाइडर से जा टकराई। इससे दोनों घायल हो गए।